हेलो स्टूडेंट्स, तो यार आज जो है IIST का राउंड नंबर नाइन रिलीज कर दिया गया था। ओके, तो बात करते हैं कुछ कट ऑफ की। यार बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं आया, एटलीस्ट जो बच्चे वेटिंग में चल रहे थे, किसी का बारह आया, किसी का ग्यारह आया, किसी का नौ भी आया, किसी का तेरह भी चेंजेस आया है। ओके, तो ten, twelve, thirteen, fifteen, at least सोलह तक गया था। मैंने जित, जितने बच्चों से बात हुई है आज, जितने बच्चों की काउंसलिंग की है, इस हिसाब से पता चला कि एटलीस्ट सोलह सत्रह से ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं आए बच्चों की रैंकिंग के अंदर। सबसे मतलब जो किसी बच्चे का ये भी कंडीशन चल रही है कि किसी की एवियोनिक्स और एरोस्पेस में सिर्फ एक एक का ही डिफरेंस है। ओके, और ड्यूअल डिग्री जो कोर्सेस है वो उसका कट ऑफ लो चल रहा है। ओके, और सबसे ज़्यादा हाई जो कट ऑफ है एरोस्पेस का है, क्योंकि एरोस्पेस का I think इससे अच्छा कोई इंस्टीट्यूट नहीं है। आईआईटी से बेटर एरोस्पेस को माना जाता है, तो एरोस्पेस का इसके अंदर बहुत ज़्यादा हाई कट ऑफ चल रहा है। ओके यार, तो जस्ट ये तो अवेलेबल है वेबसाइट पे इंफॉर्मेशन की अलॉटमेंट आ चुका है बच्चों को आज, जो नोवा जो अलॉटमेंट था। लेकिन अब बहुत सारे बच्चों की ये क्वारी है कि भैया हमारे इतने मार्क्स है, हमको जस्ट जोसा के अंदर एनआईटी मिल रही है, अब जस्ट हमारा ये पोजीशन चल रही है, हमको IIST में मिल जाए तो ठीक है। अगर हम वहाँ पे सीट अगर विड्रॉल नहीं करते हैं और बाद में हमें इसमें भी मिल जाता है तो फिर जस्ट बहुत सारे बच्चों को ये प्रॉब्लम्स आ रही है। किसी की फीस इश्यू है कि भैया दोनों के अंदर फीस पे कैसे पे करें, क्योंकि जोसा वाला जो भी बहुत सारे बच्चों को इश्यू है क्योंकि पैंतीस हज़ार थर्टी फाइव थाउजेंड वहाँ पे पे कर रखी है। अब अगर बाद में इसमें मिल जाता है तो क्या वहाँ पे ले यहाँ पे ले, अगर वो वो जोसा वाला फिर चालीस हज़ार फिर और देना पड़ेगा। किसी को सी एस ए बी में फिर से रजिस्टर वाला वो वाला सीन अवेलेबल है। बहुत सारे बच्चों की ये क्वारी जा रही है, तो क्या हमारा चार सौ वेटिंग है, क्या हमारा तीन सौ वेटिंग है, किसी का पाँच सौ वेटिंग है, किसी का सात सौ वेटिंग है, तो क्या हमें कुछ मिलेगा, क्या ऐसा हमेशा मिलता रहता है? तो यार फर्स्ट ऑफ ऑल जिन जो बच्चे एटलीस्ट सात सौ वेटिंग में चल रहे हैं, आठ सौ वेटिंग में चल रहे हैं, चार सौ वेटिंग में चल रहे हैं, तो यार उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है। उनको लास्ट राउंड तक या स्पॉट राउंड तक कुछ मिल सकता है, क्योंकि जो सेकेंड रिवैलिडेशन होने वाला है उसके अंदर जो जो फर्स्ट रिवैलिडेशन हुआ था उसके अंदर बहुत सारे बच्चों का मैंने यही देखा था कि तीन सौ गया था, कोई बच्चे झार पर थे, कोई डायरेक्टली छह सौ पर भी आ गए थे, कोई सात सौ पर था जो चार सौ पर आ गया था, किसी का भी चार सौ पचास चल रहा है, किसी को तीन सौ छियासी चल रहा है, किसी को तीन सौ पचास चल रहा है, किसी का सौ भी वेटिंग चल रहा है। तो यार इसका मतलब जो बच्चे, बहुत सारे बच्चे इंक्वायरी कर रहे हैं भैया कि स्पॉट राउंड में कैसे मिलेगा, अभी मेरे पाँच सौ पे हूँ मैं, मेरे आगे चार सौ बच्चे बैठे हैं, एटलीस्ट चार सौ वेटिंग में चल रहा हूँ, तो मेरे को कैसे मिल सकता है। यहाँ पर तो कुछ ही सीट्स लिमिटेड अवेलेबल है तो क्या 400 बच्चे चले जाएंगे छोड़ के, एक दो बच्चा चले जाता है, मतलब इतने इतने बच्चे कैसे जा सकते हैं। तो क्या मैं स्पॉट राउंड तक एक्सेप्टेड कर सकता हूँ, कोई सीट क्या मुझे मिल सकता है? तो यार जस्ट ये वाला सीन वॉशिंग मशीन तो है नहीं, मतलब जो है, लेकिन हाँ इतने पे जनरली पिछले साल की अगर अपन बात करें या फिर इससे पिछले साल की अगर अपन बात करें तो मिलता है इंस्टीट्यूट। ओके, तो जो बच्चे 500 वेटिंग में चल रहे हैं, 600 वेटिंग में चल रहे हैं, या फिर जनरल रैंक अगर अपन बात करें तो एटलीस्ट 1600 1700 ऐसे वो, क्योंकि जो बच्चों की जनरल कैटेगरी वालों को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है और उनकी कोई प्रॉब्लम भी नहीं होती, जनरल में भेजना, एसटी में भेजना, एससी में भेजना, ये तो सब गॉड का हाथ में है, इसमें हमारा तो कुछ है ही नहीं एससी में भेजना। ओके, क्योंकि जनरल वाले बच्चे जो होते हैं उनको सबसे ज़्यादा पढ़ना पड़ता है इंडिया के अंदर। ये I think बहुत ही गलत है इंडिया के अंदर ये कैटेगरी वाला ऑप्शन, ठीक है, क्योंकि जो एससी वाले बच्चे होते हैं, ऐसा नहीं है एससी वाले पढ़ते नहीं है, बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं, जनरल वाले भी पढ़ते हैं, लेकिन जनरल वालों के लिए ये गोड मतलब बे, बहुत बैड है, अच्छा नहीं है, ठीक है, क्योंकि जो उनको भी कुछ ऐसा ऑप्शन देना चाहिए। जनरल वालों के जिन बच्चों की रैंक 1200 आ रही है IIST में, उसकी यार भी जो वेटिंग लिस्ट एटलीस्ट 300 400 500 चल रही है। ओके, तो यार घबराए नहीं, स्पॉट राउंड तक हंड्रेड एंड हंड्रेड परसेंट मिल सकता है तुमको। और अगर अपन बात करें सेकंड रीवैलिडेशन की, तो यार सेकंड रीवैलिडेशन में जैसे फर्स्ट के अंदर 300 का डिफरेंस आया था, तो आप मान सकते हो सेकंड में भी एटलीस्ट डेढ़ सौ दो सौ का डिफरेंस आएगा। तो ऑलमोस्ट जितने भी बच्चे वेटिंग में चल रहे हैं, जो 500 पे चल रहा है वो एटलीस्ट दो सौ ढाई सौ पे आ जाएगा। लेकिन यार फिर भी बहुत सारे पेरेंट्स को एक्सेप्टेशन नहीं है कि भैया मिलेगा कि नहीं मिलेगा, हमारा जोसा में सीट चला जाएगा, हमारी एक साल बर्बाद हो जाएगी। तो यार ऐसे मतलब बहुत ज़्यादा बच्चों को डर है और होना भी चाहिए। लेकिन दिस इज जस्ट लाइक मान सकते हो कि जो बच्चे एटलीस्ट 400, 500, 600, 700 वेटिंग में चल रहे हैं उनको लास्ट स्पॉट राउंड भी होगा, जैसे सीटें वैकेंट रहती है तो घबराए नहीं। और जिसको हमारा पेड काउंसलिंग प्लान लेना है वो भी ले सकते हैं, नीचे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। और यार बहुत सारे बच्चे यूट्यूबर्स ऐसा भी बोलते हैं कि आप लोग स्कैम कर रहे हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो उन सभी लोगों को बताऊंगा, क्योंकि मैंने तो एक वीडियो बनाया था आज सर के रिगार्डिंग, तो जनरली मेरे को यहाँ पे बोलना पेड प्लान ही था, लेकिन गलती से शायद गारंटेड एडमिशन प्लान ऐसे ऐसे कुछ बोल दिया, तो it's I think really sorry for this. लेकिन हम ऐसा कोई स्कैम वगैरह कुछ नहीं कर रहे, ठीक है। तो हम भी एटलीस्ट पढ़ाई करते हैं, पढ़ाते हैं, ठीक है, कुछ इन्फॉर्मेशन बनाते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि अगर स्कैम वगैरह भी होता है तो यार सारे वीडियोस के अंदर होगा ना, ठीक है। एक वीडियो से कोई स्कैम वगैरह थोड़ा ना होता है। और एटलीस्ट मतलब सभी को भी बताना कि जो बच्चा जेईई एडवांस की, जेईई मेन की दो दो लाख तीन तीन लाख रुपए देके यहाँ पे हमारे पे कोटा में रह के, दिल्ली में रह के, बाईजूस, अनअकैडमी यार तीन तीन लाख रुपए जो देके पढ़ रहा है फिर भी सेलेक्ट नहीं हो रहा है, तो यार दस हज़ार रुपये में का मतलब कैसे सीट मिल सकती है। सो यूट्यूबर को भी सोचना चाहिए ना, मतलब कुछ भी कि ये लोग जो दस हज़ार में सीट दिला रहे हैं, ठीक है। गारंटेड सीट का मतलब यही होता है कि जस्ट लाइक हम जो पूरी फुल ट्राई करते हैं स्पोर्ट राउंड वगैरह में जितना भी हो सके, ठीक है। लेकिन गारंटी का मतलब पैसों की गारंटी है, मतलब कोई भी पैसा नहीं लेते, अगर आपको सीट नहीं मिलती है तो पूरा रिफंड करते हैं, ठीक है। हम तो गारंटी इसी को ही बोलते हैं क्योंकि क्यों मतलब बच्चे जो भी कर रहे हैं, बहुत सारे पेरेंट्स की यही क्वारी होती है भैया कि पैसे वगैरह तो जोसा में लग रहे हैं, IIST में बहुत सारे बच्चों का ये प्रॉब्लम चल रहा है कि आईसर में सीट नहीं मिल रही, अगर नहीं मिला तो हमारा एक साल बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि एवरी मतलब ऑलमोस्ट बच्चे इंडिया के अंदर जो होते हैं मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं यार। और एक बच्चे के लिए जैसे अगर मैं बात करूँ कुछ बच्चों को, जैसे एक बहुत सारे बच्चे इनकी क्वारी आ रही थी कि भैया हमको एटलीस्ट निरमा इंस्टीट्यूट है या फिर पारुल है या फिर वेलोर है, वहाँ पे सीट मिल रही है और वहाँ पे हमें एक लाख रुपए पे करने हैं। अगर हमने वहाँ पे पे कर दिए तो वो हम लोगों को रिफंड भी नहीं देंगे, ठीक है। और हमने वहाँ पे अगर पे नहीं किए और हमको आईसर या फिर IIST में सीट नहीं मिली तो भैया मैंने नीट के लिए दो साल के लिए ड्रॉप कर रखा है, भैया हमने जेई का दो साल के लिए ड्रॉप कर रखा है, हम वो एक साल फिर से ड्रॉप नहीं करना चाहते या फिर हमारा पूरा का पूरा साल वेस्ट हो जाएगा। तो यार ये मतलब ऐसी ऐसी सिचुएशंस बनी हुई है, तो आप मतलब ऐसी सिचुएशन से गुजर रहे हैं तो यार घबराए नहीं, एंड मोमेंट तक लड़ना चाहिए ऐसी सिचुएशन के अंदर। और मतलब पेरेंट्स को भी अपने बच्चों का ध्यान रखना चाहिए इस मोमेंट के अंदर, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इसी वजह से कि मतलब पेरेंट्स की सिचुएशन ठीक नहीं है, फैमिली प्रॉब्लम होता है तो सुसाइड वगैरह बहुत बहुत ही ज़्यादा कॉमन चीज़ है। तो I request for all parents and students please be aware for this. और यार admission it is present time बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन तुम्हारी लाइफ भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पैसा मतलब कुछ नहीं है, वैसे देखा जाए तो पैसे की कोई वैल्यू नहीं है, ओके। जब हम अगर रह ही नहीं रहे तो फिर क्या फ़ायदा इस चीज़ का। तो वेल एंड डू यार, वेट करें। आई होप आपको बहुत अच्छा इंस्टीट्यूट मिलेगा, IIST में मिलेगा, तुम पढ़ोगे, इसरो के अंदर जाओगे और पाकिस्तान जैसी चचा की धज्जियाँ उड़ाओगे, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। और यार मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो के अंदर। और मैं आशा करता हूं कि आपका डायरेक्टली चेंजेज आए रीवैलिडेशन के अंदर, जैसे 300 चेंजेज आ रहा था आपका 400 चेंजेज आ जाए, 500 आ जाए, 600 आ जाए, डायरेक्टली तुमको सीट मिल जाए। ऐसी अपन एक्सेप्टेशन कर रहे हैं, गॉड से प्रे करें तुमको सीट मिलेगा, हंड्रेड एंड हंड्रेड परसेंट मिलेगा। Okay, thank you so much.